अब आज दोस्तार वेलकम तो कलो सब्लाइप में वो जोगल राजा हमारे इस लोग और रिलस्टेश्टिप के जनर में आपका फिर से पर बहुत बश्वागत है तो आज के वीडियो में आपके लिए लाए हूँ 10 टेक्स मेसिज्ज आपकी गल्फरिन के साथ रोमेंटिक होन से दोस्तो रीलेशन में कम्युम्यों करने Unterstüts अच्छा होता है और हर जगह पर सकतर तो कर ले दा його किस तरह से कुम्यूनिकेट करना बहुत ही इंपोर्टन हो जाए इस तरह से मैं आज आपको इसे टेक्स बेंदे के बारे में बताऊंगा कि आपका कुम्यूनिकेशन अच्छा हो ताकि इसमें रोमांस बना रहा है उसमें ताजगी बने रहे है इसा लगे कि आप दोनों का रिलेशन है आ करते हो लेकिन तरह कि सकते क्सको किस तरह से एक्स्प्रेंट करना कि स्सक्राश्ट करना और बता आप इंपोर्टन हो हो जाता है अकए सबी लड़के लिए वीडियो बनाये थे कि आप अपने वोईफ्रेंट को किस तरह से रोमेंटिक मेसेज कर सकते हो उनको खूश कर सकते हो अगर आप लड़की है तो आप मेरा वीडियो पीछ लेका था ओधे और इसी वीडियो के कॉमेट में मैंने लड़कों को देखा कि उन्हों है और अब स्टार्ट करते हैं आपको यहां पर सब चाहिए मैसेज करना है अपनी गल्फ्रेंट को कि तुम जब मेरे साथ नहीं होती तो मुझे तब और किसी का साथ अच्छा ही नहीं लगता याप जब अपनी गल्फ्रेंट को यह में सेंद करोगे कि जब तुम मेरे साथ नहीं होती तब मुझे किसी और का साथ अच्छा ही नहीं लगता यहां पर इस रित का एसास होता है आपकी गल्फ्रेंट को कि आप उसको बैडली मिस करें आप उसे बहुत ही मिस करते और लड़की यह चाहती है कि मेरा बोई फ्रेंट मुझे हर टाइम पे मिस करें और मेरे केडियर सीवा अपने दिवाग में किसी को आने ही ना दये उसको हर जगा मेरा एकसास होना ही चाहिए तो यह कमाते के घगवान मुझे कुल ने तुम्हारा प्यार गिया अब जब यह टेक्समेश कुछक्ण से मेरा प्यार पाकेखोई इंसान इतना खूस हो गया और मेरा प्यार पाने के लिए उसने इतना एफड लगाए होगा अपने जन्में या अपने पिसले जन्म में पुनिय कमा है तब जाके मैं उसको प्राफ हुई तो यह हला की यहां पर लड़की के लिए घर लेने वाली तो आप किसी इंसान को के जीच सकते हो यह होती है सब्दों की ताका और आपको मैं यहां पर बताऊंगे आपको किस तरह के जादों 극्रण बनना है तीसरा मेसेज्ग आपको अपनी गर्फalin को भेदना है कि मैं अपनी जिन्गी के आखरी पल तक उस भगवान का सुक्र गुजार हूँ जिसने मुझे तुम से मिलाया और तुमें मुझे लिपांस भेजा जब आप ये टेक्स मेसेज अपनी गर्फेन को बेचते तो आपकी गर्फेन रिलाइज करती है फिल करती है और एहसास करती है कि आप उनको लेकर कितने सीरियस हो आपको कितनी वेल्यू है अपनी गर्फेन की ये सारी इस मेसेज में सो होती है उस लड़की को लगता है कि ये लड़का मुझे खोड़ने से भी डरता है पल पल भगवान का वो ऐसा अनमन्द है इसलिए वो कितना जदा खुछ से मुझसे पाकर चोथा मेसेज आपको अपनी गर्फेन को बेजना है कि मैं जब तुमारे सेहरे पर स्माइल देखता हूँ तो मैं अपने सारे दुख और दड़ वही पर बोल जाता हूँ जब ये मेसेज आप अपनी गर्फेन को बेजते हो तो उस लड़की को बहुत ही अच्छा फिर होगा कि कोई इंसान है जो मुझसे प्यार करता है और मेरे सेहरे की एक स्माइल देखर सारी अपनी तकलिप है सारे अपने दुख को भूल जाता है तो लड़कियों ना दूसरों को खुश करने के लिए और खास उसे जिससे वो प्यार करती है जो अपने उनको कुछ मदत रूप हो सके उसकी कुछ हेल्प हो सके और उसके लिए किसी की लाइफ में अच्छा होता है तो लड़किया वहा होती है तब मेरी जिंगी का एक एक पल जो मैं काटता हूं वो सिर्फ और सिप मेरे लिए सबसे बड़ी सजा होती है तुमारे बीना जो मेरे एक भी पल है वह बिल्कुल वेस्ट है उसका कोई जब अपनी गर्फेन को भीजते तो लड़की को पता चलता है कि वह जब आपक ऒछा लगए का उसको आप पर लाए गा और अच्शा फिल करेगी तब अफ हमेस आप अपनी Crunch को यहाँ तिक तुम्हारा हाथ का थामना मेरी सबसे परेषभ हो भी है और मेरा सबसे परेषभ काम है जब आप ये अपनी गर्फन को यह मेंसेज कर सकती है क्या आप मैश में उनको खोने के लिए कोई भी किमत पे नहीं चाहोगे यह आप से दूर हो तो यहां पे सोफ होता है कि आप उसे प्यार करते हो और आप उसे कभी खोना नहीं चाहते आपको अपनी गल्फरेंड को भेजना है कि तुम्हें भगोन ने कुछ फिचितर खास प्रकार से ही बनाया है तुम्हें कुछ इसी क्वालिटी है इसलिए मैं हर हमें सिर्फ तुम्हारी तरफ ही अट्रेग होता हूं यहां पर लड़की को पता चलता है कि वो कितनी यूनिक ह कि वो कितनी खास है और स्पेस्यल है यहां पर लड़की को को स्पेस्यल होने का फील होता है कि तुम मेरी एक एसी आदत हूं जिसे मैं कभी छोड़ना नहीं चाहूंगा जब आप यह टेक्स मेसेज अपनी गल्फरेंड को भेजते तो उसको यह एसास होगा कि उसकी जिनकी घुली हुई है आपकी जिनकी में कितनी इंपोर्टन है एक मेसे आप अपनी गल्फरेंड को भेज चाहते हो कि तुम एक बिल्कुल ड्रग की तरह हो क्योंकि तुम्हें देखते ही नसा बनता है और मैं इस नसे का आदि हूं मैं एक ड्रग का आदि हूं जब आप यह टेक् टिक टेक्स जिनको भेज के आपकी गल्फरेंड को आप बहुत है अच्छा फिल को रहोगा है आयम शूर तो दूस्तों आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो मेरी यह मेनत के लिए प्रीज एक लाइक कर देना इसके बाद पी आपको कोई क्रेशन है तो कोमेट में कर दे करें करें कल दूसरे वीडियो के साथ तब तरक लेटे करें थेंक्यू सो मच